हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सभी लोगों का और एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Prayag point पर। दोस्तों, इस video में हम लोग प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय की जो प्रवेश प्रक्रिया है, सामान्य प्रवेश प्रक्रिया है 2023 और 24 के लिए, यानी कि एडमिशन प्रोसेस जो है उसके बारे में बात करने वाले हैं। हाल ही में लगभग एक हफ्ते से ये बच्चों द्वारा पूछा जाने वाला सबसे ज़्यादा क्वेरी था, तो मैं सोचा कि आप सभी लोगों का ये क्वेरी जो है कि इस video में पूरा मैं क्लियर कर देता हूँ। और ख़ास करके इस video में जो हमारा मेन पॉइंट होगा बात करने का, वो ये होगा कि जो बच्चे अभी तक जो है कि इसका जो है कि क्लियर नहीं कर पा रहे हैं कि उनका जो entrance exam के थ्रू एडमिशन होगा या फिर Direct admission होगा, entrance के थ्रू होगा या फिर Direct admission होगा, तो उन सारे बच्चों के लिए यहाँ पर जो है कि मैं बताने वाला हूँ। और आपकी जो entrance date क्या होने वाली है, फ़ीस वगैरह के बारे में इसके पहले के video में मैंने बता दिया था, और जो जब तक रजिस्ट्रेशन होना है वो भी हम लोग मैं पिछले video में कई video में बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर भी उसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। बट जो मेन मुद्दा हमारा है ये है कि आपका एडमिशन entrance के थ्रू होगा या फिर Direct admission होगा, ये सबसे ज़्यादा क्वेरी पूछा जा चुका है अभी हाल ही में लगभग एक हफ्ते के बीच में। तो मैं सोचा रहा हूँ यहाँ पर आपको पूरा डाउट क्लियर कर देता हूँ। चलिए दोस्तों, video को स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले आपको बता दें कि इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव video के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो और धीरे धीरे करके यहाँ पर सारी यूनिवर्सिटी की अपडेट आपको मिलती रहती है। हालांकि अभी थोड़ा सा एक दो चार दिन से व्यस्त था, काफ़ी ज़्यादा मेरे भी एग्ज़ाम चल रहे थे, तो आप सभी लोगों को वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहा था। इसके लिए मुझे आप सभी लोगों की समस्या जो हुई उसके लिए खेद है। सो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी रज्जू भैया विश्वविद्यालय जो है वो प्रयागराज में है। आप सभी को पता है प्रयागराज नैनी परिसर में आपका जो है कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय कैंपस है, ठीक है। दूसरी चीज़ जो है, पहला क्वेश्चन तो यही आप सभी लोगों का था जो बच्चे पूछ रहे थे, तो ये है आपका कि जो मेन कैंपस है, यानी जहाँ पर आज जिसको आप लोग प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय कैंपस कहते हैं, जिसको हम लोग PRSU या इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी भी कहते हैं, वो इलाहाबाद में है। और उसके मेन कैंपस में जो एडमिशन हो रहे हैं उनके लिए एक सामान्य प्रवेश परीक्षा कराई जा रही है, ठीक है। प्रवेश प्रक्रिया में आपको करना क्या है, फॉर्म ऑनलाइन हो रहे हैं, फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करने की जो डेट है कब तक है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, और अभी हम लोग इस पर भी चर्चा करेंगे कि कौन-कौन से कोर्स जो है ये ऑफ़र करते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो फॉर्म फिल करने की डेट है, ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ होने की जो तिथि थी वो बारह चार यानी कि बारह अप्रैल से स्टार्ट हो गई थी, और अभी तक जो है कि बीस जून तक ये आप जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं, और बीस जून तक ये आप अपनी जो है कि फ़ीस भी जो है कि पेमेंट कर सकते हैं। इसके फ़ीस के बारे में मैंने बता दिया है, अगर इसमें अभी आगे भी आगे हम लोग बात करेंगे, चर्चा करेंगे, तो वहाँ पर भी मैं फ़ीस के बारे में, फ़ीस स्ट्रक्चर्स आपका किस कोर्सेज़ का कितना फ़ीस लग रहा है वो भी मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँगा।
दूसरी चीज़ यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये प्रवेश परीक्षा जो है, आप लोग अब ध्यान से समझिएगा, ये जो प्रवेश परीक्षा हो रही है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय में, ये प्रवेश परीक्षा सिर्फ और सिर्फ मेन कैंपस के स्टूडेंट्स के लिए हो रही है, ठीक है। ये जो प्रवेश परीक्षा है, ये जो Entrance आपका करवाया जा रहा है, ये आपके मेन कैंपस के एडमिशन लेने के लिए है। यानी कि प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय में जो कैंपस में कोर्सेस ऑफ़र किए जा रहे हैं, उन कोर्सेस में एडमिशन के लिए आपको प्रवेश परीक्षा देनी पड़ेगी। इसी के थ्रू आपका एडमिशन होगा। आपका पहले जो है कि एग्ज़ाम, entrance exam कंडक्ट करवाया जाएगा, उसके बाद आपके स्कोर कार्ड रिलीज किए जाएंगे। स्कोर कार्ड के अकॉर्डिंग ही आपकी काउंसलिंग होगी, उसी के अकॉर्डिंग आपके एडमिशन यहाँ पर लिए जाएंगे, ठीक है। जितने कोर्सेस ये ऑफ़र कर रहे हैं मेन कैंपस में उसके लिए, बाकी इससे जुड़े हुए जो कॉलेज हैं, इससे जुड़े हुए जो कॉलेज हैं, जैसे कि वो चाहे प्रयागराज में ही बहुत सारे कॉलेज उससे जुड़े हुए हैं, कौशाम्बी में, आपके फतेहपुर में और प्रतापगढ़ में, इससे जुड़े हुए जितने भी कॉलेज हैं उन सभी कॉलेजों में आपके जो एडमिशन होंगे वो डायरेक्ट ही होंगे। उनमें किसी भी प्रकार का कोई Entrance यानी कि प्रवेश प्रक्रिया नहीं होगी। आपको Direct admission लेना है वहाँ जा कर के। और जो बच्चे, अब आपको भी पता है कि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, सभी का बच्चों का मन होता है, जो भी पढ़ना चाहते हैं, किसका सपना नहीं होता कि उसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी एडमिशन मिले, लेकिन सभी स्टूडेंट्सों को नहीं मिल पाती है उसकी उनकी प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। और हालांकि ये भी एक कंडीशन होती है कि प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग entrance exam नहीं क्रैक हो, हो पाता है तो उनको सेंट्रल यूनिवर्सिटी या फिर जो भी और अदर यूनिवर्सिटी होती हैं वो नहीं मिल पाती हैं। एक रीज़न तो ये होता है। दूसरा रीज़न ये होता है कि जो स्टूडेंट कंपटीशन यानी वनडे एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं वो रेगुलर अपना कॉलेज यानी कि जो ग्रेजुएशन या पीजी है वो नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए एक सुविधा ये है कि यहाँ पर दरअसल ये बात जो है बड़ी कड़वी लग रही होगी सुनने वालों को, लेकिन ये सच्चाई है। दरअसल मैंने इसको बहुत नज़दीक से देखा है कि वो लोगों को लिए ये है कि टाइम चाहिए, प्रिपरेशन कर रहे हैं तो टाइम चाहिए, तो ये एक अच्छा ऑफ़र है कि एडमिशन करवा के आराम से घर बैठे तैयारी कीजिए और एग्ज़ाम दीजिए, पास होइए अच्छे मार्क्स के साथ। दरअसल बुरा लग रहा होगा आप लोगों को, लेकिन ये सच्चाई है जो कि मैंने बहुत नज़दीक से देखा है। सो एक ये भी रीज़न होता है। और आपको मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जितने बच्चे, या मैं अगर इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की बात करूँ या अदर यूनिवर्सिटी की बात करूँ, जितने बच्चे यूनिवर्सिटी यानी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं लेते, उससे कहीं ज़्यादा बच्चे प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया से जुड़े कॉलेजों में एडमिशन होते हैं। आप लोग उनका क्राइटेरिया देखिए, एग्ज़ाम के टाइम में जब निकलता है कितने बच्चों का रजिस्ट्रेशन हुआ तो आंखें खुली की खुली रह जाती हैं, ठीक है। तो ये भी कहीं ना कहीं बड़ा रीज़न है कि आप जो है कि कॉलेज भी नहीं जाना चाहते हैं और आप ग्रेजुएशन भी करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन भी करना चाहते हैं, डिग्री भी लेना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है।
अब इस पर क्या इसकी जो मेरिट और डीमेरिट क्या है उस पर हम लोग डिस्कस नहीं करने वाले हैं। हमारा जो मेन मुद्दा है आपको बताने का था कि एडमिशन के लिए तो entrance एग्ज़ाम आपका उन छात्रों के लिए होगा जो प्रोफेसर राजेंद्र सिंह यानी रज्जू भैया विश्वविद्यालय के मेन कैंपस में जो कोर्सेज ऑफर किए जाते हैं उनके लिए होगा। बाकी अगर आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट यानी कि प्रयागराज में ही बहुत सारे कॉलेज हैं वहाँ एडमिशन लेना चाहते हैं और अपने वनडे एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो वहाँ से लेकर के आप कर सकते हैं। उसमें जो है आपको एग्ज़ाम देना है, कभी प्रैक्टिकल वगैरह में ही कॉलेज चले जाइए। हालांकि ये सच्चाई है, दरअसल आप लोग जब देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। बाकी ज़्यादा चीज़ें मैं यहाँ पे बात नहीं करने वाला हूँ। दूसरी चीज़ जो भी अदर डिस्ट्रिक्ट है जैसे कि कौशाम्बी, प्रतापगढ़ और फतेहपुर, इन चार डिस्ट्रिक्ट में इनके कॉलेज आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे भी एडमिशन, बहुत सारे एडमिशन होते हैं। दरअसल आप लोग न्यूज़ वगैरह में पढ़ते होंगे, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैंने बताया, मेरा मुद्दा यही था कि मैं बता सकता हूँ, आपको समझा सकता हूँ। सो I hope कि आप लोगों को ये तो क्लियर हो गया कि entrance एग्जाम के थ्रू आपका एडमिशन कहाँ होगा और Direct admission आपका कहाँ होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि अब बच्चों को क्वेरी ये है कि जो entrance एग्जाम होगा, यानी आप अगर फॉर्म फिल करना चाहते हैं प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय में, तो कौन-कौन से कोर्सेस ये आपको ऑफर करता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि इनके पास कौन-कौन से कोर्सेस हैं और ये कौन-कौन से कोर्सेस आपको ऑफर करते हैं एडमिशन के लिए मेन कैंपस में। तो यहाँ पर देखिए एक नोटिस है, एडमिशन नोटिस जो जारी किया गया था इनकी ओर से। ये देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये जो नोटिस है इसमें जो है कि यूजी प्लस पीजी कोर्सेज़ के लिए भी दिया गया है, ठीक है। बात पहले मेरी पूरी समझ लीजिए, वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग भी हो सकता है क्योंकि अब समझ लीजिए जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो तो देखना पड़ेगा ही, और एक ही वीडियो में अगर चाहते हैं कि पूरी जानकारी मिले तो और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। बात समझ में आ गई होगी। तो इनके पास क्या है अभी एक दो साल से इंटीग्रेटेड प्रोग्राम भी इन्होंने लॉन्च कर दिया है, जो कि टेन प्लस टू के बाद में, यानी कि आपकी बारहवीं के बाद इंटीग्रेटेड प्रोग्राम का मतलब क्या होता है कि आप अगर एक बार ग्रेजुएशन में एडमिशन लेते हैं तो फिर आपका ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाएगा और पोस्ट ग्रेजुएशन भी कंप्लीट हो जाएगा। सो आपको कहीं बार बार entrance देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें एक ये फ़ायदा है, जैसे आपने ग्रेजुएशन करके फिर आप कहीं बाहर एडमिशन लेते हैं तो उसके लिए entrance देना पड़ता है आपको, तो बट यहाँ पर ये नहीं होगा। अगर आप एक बार एडमिशन ले लेते हैं तो फिर आपको फिर आपका जो है कि पीजी भी हो जाएगा उसी में और यूजी तो हो ही जाएगा। तो उसके लिए बीए प्लस एमए जो भी आपसे सब्जेक्ट से कर रहे हैं इंटीग्रेटेड प्रोग्राम इन आर्ट में जो है वो आपका आईपीए कोर्सेज के नाम से जाना जाता है, इंटीग्रेटेड प्रोग्राम आर्ट्स। और उसके बाद में बी कॉम और एम कॉम, ठीक है, ये बी कॉम और एम कॉम। उसके बाद B B A, M B A, ये भी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, ये फाइव ईयर्स के हैं, ठीक है। कितने ईयर्स के? फाइव ईयर्स, यानी कि तीन साल, थ्री ईयर्स आपका बी ए हो गया यानी ग्रेजुएशन, एंड टू ईयर्स आपका पी जी यानी पोस्ट ग्रेजुएशन। तो यहाँ पर टोटल जो होगा आपका ईयर वो फाइव ईयर का यहाँ पर कंडक्ट कराया जाए। दूसरी चीज़ पीजी प्रोग्राम के लिए आफ्टर ग्रेजुएशन के बाद अगर आप यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे कि एम ए हिंदी से करना चाहते हैं, एम ए संस्कृत से करना चाहते हैं, M A geography, M A sociology, M A political science, M A philosophy, ये जो यहाँ पर कोर्सेस हैं ये ऑफर किए जा रहे हैं इनकी ओर से मेन कैंपस के लिए, और, और इनका एंट्रेंस भी करवाया जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, एक चीज़ ये मैंने यहाँ पर देखा, नोटिस किया कि एलएलबी नहीं है मेन कैंपस में, लेकिन एलएलएम है, ठीक है, एलएलबी नहीं है। अब एलएलबी करने के लिए आपको पहले स्टेट यानी कि जो इसके अफिलिएटेड कॉलेज हैं, अगर आप यहाँ से करते हैं तो फिर आपको यहीं एडमिशन पहले लेना होगा, यहाँ से एलएलबी कीजिए और उसके बाद में जो है कि फिर उसके बाद एलएलएम यहाँ से आप कर सकते हैं। तो ये कोर्सेस ये लोग ऑफ़र कर रहे हैं। देखिए मेरा काम है बस बताना आपको, एडमिशन ले रहे हैं आप नहीं ले रहे हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो डिस्क्रिप्शन में आपको telegram channel का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर लगभग 300 बच्चे जुड़ चुके हैं, आप भी ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर तो कई सारे बच्चे ही आपके डाउट क्लियर कर देते हैं अगर आप मैसेज करते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा मैं, आप वहाँ ज्वाइन हो सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर मुझसे पर्सनली आप पूछना चाहते हैं तो मैं अपने इंस्टा का यहाँ पर आईडी का जो है कि लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाकर आप मुझे जो है कि पर्सनल मैसेज कर सकते हैं और अपना डाउट जो है पूछ सकते हैं। तो ये प्रोग्राम के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर दिया। ये पीजी प्रोग्राम है, ठीक है, इंटीग्रेटेड कोर्सेज़ के लिए और पीजी प्रोग्राम के लिए यहाँ पर ऑफर किया है। अगर हम यूजी के लिए बात करेंगे तो वो नेक्स्ट video में मैं आपको बता दूंगा कि यूजी कोर्सेज़ के लिए क्या-क्या यहाँ पर जो है कि ऑफर किए जा रहे हैं मेन कैंपस के लिए, ठीक है। तो ये पीजी स्टूडेंट्स के लिए इतने कोर्सेज जो है ऑफर किए जाते हैं इनके पास में। अब दूसरी चीज़ डेट मैंने आपको बता दी, कोर्सेज मैंने पीजी यूजी प्लस पीजी का बता दिया यानी इंटीग्रेटेड का बता दिया, और उसके बाद में जो है कि बता दिया आपका पीजी कोर्सेज में कौन-कौन से यहाँ पर दिए जा रहे हैं आपके एडमिशन, वो मैंने यहाँ पर आपका जानकारी दे दी। दूसरी चीज़, जो भी चीज़ें हैं इसमें कौन कितने कोर्सेज़ का है, कितनी किसमें सीट है, वो यहाँ पर दी गई हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए प्राचीन इतिहास, संस्कृत एवं पुरातत्व यानी जो भी आपका है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसके सारे जो है कि दिए गए हैं इसमें सारी चीज़ें। और फीस यहाँ पर देखिए पूरी दी गई है कि आपकी पर सेमेस्टर फ़ीस या टोटल फ़ीस कितनी लगने वाली है। दो हज़ार चौबीस तेईस चौबीस के पाठ्यक्रम के लिए जो परास्नातक की फ़ीस है आपकी शुल्क प्रति सेमेस्टर वो यहाँ पर दी गई है तीन हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये। और प्रवेश के समय जो आपकी एक बार मात्र शुल्क हो जमा होगी वो इतनी है तीन हज़ार तीन सौ रुपये यानी कि थर्टी थ्री हंड्रेड रुपये। और पूरी टोटल फीस जो जमा होगी आपकी पहली बार जब आप एडमिशन करवाएंगे तब, ठीक है। बाकी पर सेमेस्टर आपकी जो है कि ये इतनी फ़ीस लगेगी, ठीक है। और परास्नातक प्रयोगात्मक परीक्षा जो होगी उसके लिए जो पर प्रयोगात्मक की परीक्षाएं होती हैं जिसमें प्रैक्टिकल होता है तो उनके लिए ये फ़ीस यहाँ पर दी गई है, ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि उसमें प्रैक्टिकल होगा तो उसकी फ़ीस ज़्यादा होगी ही। और जो है कि बी ए प्लस एम ए की जो फीस है, यानी जैसे अभी मैंने बताया था उसके लिए तो ये फ़ीस यहाँ पर दी गई, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दूसरी चीज़ बी कॉम और एम कॉम की फ़ीस यहाँ पर दी गई इंटीग्रेटेड प्रोग्राम की, ठीक है। इसमें जो है कि प्रथम सिक्स सेमेस्टर है तो इतनी फ़ीस आपको जमा करनी होगी और अंतिम फोर्थ सेमेस्टर है तो इतनी फ़ीस आपको जमा करनी होगी, टोटल फ़ीस, ठीक है। टोटल फ़ीस यहाँ पर दी गई है, ये आपकी टोटल फ़ीस है।
और जो है कि जो भी नोटिस वगैरह में दिया गया है, ठीक है। और जो चीज़ें हैं रिफंडेबल फ़ीस जिसकी है वो यहाँ पर भी दी गई है। सो ये सारी चीज़ें प्रवेश समस्या अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप यहाँ पर ईमेल आईडी इनकी दी गई, वहाँ पर वैसे कर सकते हैं। बाय the way आपको अगर रिप्लाई मिल जाएगा तो आप बहुत ही अच्छे किस्मत वाले होंगे। सो बाकी सारी चीज़ें जो भी हैं मैंने यहाँ पर क्लियर कर दी है। मेन मुद्दा मेरा यही था कि Entrance किसके, Entrance के थ्रू किस कोर्सेज में एडमिशन होंगे और डायरेक्ट किस में होंगे। डायरेक्ट आप इसके किसी कॉलेज में भी एडमिशन लेना चाहते हैं पीजी में तो आप वहाँ पर ग्रेजुएशन के बाद ले सकते हैं, और आफ्टर टेन प्लस टू के बाद भी ग्रेजुएशन में आप एडमिशन डायरेक्ट ले सकते हैं जो भी इसके कॉलेजेस हैं। तो I hope कि आपका इस video में बहुत सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं Instagram I'd आपको दे दूंगा लिंक में। बाकी वहाँ पर आपकी अगर कोई समस्या होती है तो बच्चे से बात भी हो जाती है telegram channel पर, वहाँ पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं कभी एक्टिव हो जाता हूँ तो लगभग आपका रिप्लाई मिल जाता है, ठीक है। थोड़ा सा टाइम लगेगा बट रिप्लाई आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलता। और जो है कि सारी चीज़ें जो होती हैं होती रहती हैं वहाँ पर, बच्चे भी जुड़ चुके हैं वहाँ पर। और हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसमें लगभग साढ़े पाँच हज़ार जो है कि सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं। बहुत जल्द ही ये क्राइटेरिया हम लोग जो है कि क्रॉस करने वाले हैं, जो कि मेरा टारगेट है टेन के का, यानी कि दस हज़ार सब्सक्राइबर का। तो आप सभी लोगों की मदद से ही हो पाएगा। सो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए। इसी प्रकार प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।